हेलो स्टूडेंट, केमिस्ट्री की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है केमिस्ट्री की प्रश्न बैंक के लेसन नंबर ट्वेल्व, एल्डिहाइड, कीटोन एवं कार्बोक्सिलिक अम्लों से प्रश्न नंबर आठ और नौ को समझना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, एसीटोन बनाने की विधि का नाम एवं उसका रासायनिक समीकरण लिखिए। तो एसीटोन बनाने की विधि की कोई सी भी विधि लिख सकते हैं आप। हमने यहाँ पे चुनी एसीटोन बनाने की विधि कैल्शियम एसीटेट के शुष्क आसवन से। आप यहाँ पे प्रयोगशाला विधि भी कर सकते हो, क्योंकि कैल्शियम एसीटेट के शुष्क आसवन से ही प्रयोगशाला में एसीटोन बनाया जा सकता है। तो आप भले से कोष्टक में आप प्रयोगशाला विधि करके भी हेडिंग डाल सकते हैं, ठीक है। अब रासायनिक समीकरण देख लेते हैं। तो हमने लिया कैल्शियम एसीटेट। कैल्शियम एसीटेट का फार्मूला था C S three C double O दो बार होता है और उससे कैल्शियम क्या होता है, बॉन्डेड होता है। ये नेगेटिव होता है, ये नेगेटिव होता है, डाई पॉजिटिव होता है, ठीक है। इस वजह से डाई पॉजिटिव के साथ ये दोनों मिलकर डाई नेगेटिव रहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया कैल्शियम और ये एसीटेट ग्रुप है, तो ये हो गया कैल्शियम एसीटेट। अब इसको गर्म करेंगे, इसका शुष्क आसवन किया जाएगा, तो इसमें से कैल्शियम कार्बोनेट क्या होगा, बाहर निकल जाएगा। तो इसको मैं हेडिंग करके बता देता हूँ, हाईलाइट करके। यहाँ से देखिए आप, यहाँ से ये सी ओ टू है और एक ये नीचे, ये इस तरह से क्या होगा, कैल्शियम एसीटेट इसमें बन, कैल्शियम कार्बोनेट का निर्माण होगा। सी ए सी और ऑक्सीजन एक दो तीन, तो C A C O three calcium carbonate इसमें से निकल जाएगा। और अब आपके पास बचेगा C S three C O C S three, तो ये बन गया C S three C O C S three acetone बन गया, ठीक है। अब अगला देखते हैं, कार्बोक्सिलिक अम्लों के उपयोग लिखिए। तो कार्बोक्सिलिक अम्लों के कुछ उपयोग हमने यहाँ पर लिख लिए, ठीक है। जैसे फॉर्मिक अम्ल होता है, फॉर्मिक, ये सब कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसे वसी अम्ल भी बोला जाता है। तो फॉर्मिक अम्ल का उपयोग जो H C double O H होता है, रबर में जो रबर निकाला जाता है पेड़ पौधों से, उसके रबर में से लेटेक्स, लेटेक्स नामक पदार्थ होता है, उसको स्कंदीकरण करने के लिए किया जाता है, मतलब स्कंदीकारक के रूप में होता है। फार्मिक अम्ल को अगर रबड़ में मिला दिया जाए तो वह लेटेक्स को क्या कर देता है, स्कंदित कर देता है। सेकेंड, एसिटिक अम्ल का उपयोग खाद्य उद्योग में सिरके के रूप में किया जाता है। ये जो एसिटिक एसिड होता है, जिसे हम सिरका भी बोलते हैं या विनेगर बोलते हैं, तो खाने पीने की वस्तुओं में खटाई लाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। जैसे चाइनीज़ हुआ, अचार हुआ, चटनी हुई, तो इनमें विनेगर डाला जाता है, ठीक है। अगला देखते हैं, बेंजोइक अम्ल के एस्टर का उपयोग इत्र बनाने में किया जाता है, ठीक है। अगला, उच्च वसा अम्लों का उपयोग साबुन बनाने में किया जाता है, क्योंकि साबुन जो रहते हैं वसी अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं, ठीक है। तो बहुलकों जैसे रेयान, रेयान, कृत्रिम सिल्क और नायलॉन सिक्स सिक्स, जैसे इसमें एडीपिक अम्ल होता है, इसमें सेल्यूलोज एसीटेट यूज़ होता है। तो इस तरह से क्या होता है, बहुलक बनाने में भी हम कार्बोक्सिलिक अम्लों का उपयोग कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको दोनों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले किसी लेसन के साथ, तब तक आप पढ़ते रहिए। Best of luck for your exam.